परदान मंत्री नरेंदर भाई मोदी ने जब से देश में स्वच्छता अभियान का अलख जगा आया है तो लोगों में भारी जागरुपता देखने को मिली है और इसके लिए आमजन कुछ भी करने को तयार है लेकिन अगर धरातल पर बात की जाये तो सरकार के तमाम दावे क खोकले होते दिखाई पड़ रहे हैं तथा जिस विभाग के कंधो पर सफाई की जिम्मेदारी है वह विभाग और सरकार सिवाए वहवाही लूटने के कुछ करती दिखाई नहीं दे रही इसी के चलते एक एंगर पार्शत से मिलकर सफाई के नाम पर एक मुहीम चलाई और लोगों को डोर टो डोर कच्रा उठाने का भरोसा दे कर उनकी जेबे कार डाली बदले में उन्हें पीले रंका एक पॉली बैक भी थमा दिया लेकिन करीब दो महां बितने के बावजुद दो चार दिन चोड़कर एंगर पार्शत और एंग्जियो को बुरी तरह कोस रहे ह अब अगर वार्ड में सफाई की बात की जाए तो जगा जगा लागे दिखाई दे रहे कूडे के ये धेर अपने आप में बता रहे हैं कि नगर परिशत का सफाई को लेकर कितना सरुकार रह गया है लोगों की माने तो कभी कबार उनके वार्ड में सफाई करमचारी आते है ऐसे में लोग भी मजबूरन इनी धेरों पर अपने घुरों का कच्रा डाल रहे हैं। वहीं से लेगा नगर परिशत का कहना है कि जब एंजियो ने वाड में नगर परिशत की खाली जमीन पर कच्रा डाना शुरू किया तो कुछ शरार्ती तत्वों ने इसमें अडंगा डाल दिया जिसके चलते अब एंजियो पास लगते एक गाउं में खाली जमीन की तलाश कर है जल्दी महां कच्रा डलवा दिया जाएगा ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि क्या मुहीम शुरू करने से पहले एंजियो ने नगर परिशत से कोई परमिशन ली और अगर नहीं ली तो किस आधार पर पॉली बैक के नाम पर लोगों से 50-50 रुपे वसू ले गए इसका अभी एक महीने से कोई कच्रा उठाने नहीं आ रहा है पचास रुपे आपने किसको दिये थे पचास जिए जो एंजियों की मेडम आई थी उनको दिया था जी नहीं हमारे हाथ तो कमेटी की तरफ से खुड़ा उठा है सिर्फ एक मुश्किल से महीने में दस दिन आए उसक दूसरी बात जैसे जोड में हमारे वहां डश्क्वीन बन रहा है तीन चार वाड़ों का कूड़ा पड़ता है तो उस लड़के को कोई कोपरेट नहीं मिला वहां कोड़ा डालने के लिए उसको मना कर दिया जबकि तीसरे दिन वहां से मैं डम प्यार भरोता हूं कमेटी की अब उसने कोई चादास में जमीन लई है वहां वो लड़का यहां से कोड़ा लेके जा रहा था तो वो बोला डाक्षा मेरे इसमें पड़ता नहीं खारा क्योंकि लेबर ज्यादा है यह जो पचास रुगा आपने लगाई है यह कम है झाल